अब क्या कर लेते हैं गाइज, अपना टेस्ट वेदर वैल्यूज देख लेते हैं कौन सा हमारा बचा हुआ है अब। तो यहाँ पे Input कर लेते हैं उसको भी, तो वेदर एंट्री यूज कर लिया एंड क्या आ गया हमारा कॉलम। अब गाइज मेरी यहाँ पे क्या क्या बची हुई है, विंड ये हो गया, प्रेशर, ह्यूमिडिटी, डिग्री, डेट हो गई, विंड स्पीड बची हुई है एंड वेदर आईडी बची हुई है गाइज। तो सबसे पहले कर लेते हैं विंड स्पीड कर लेते हैं एंड कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पे सिंपल मैंने लगा दिया मैथ मेथड, यहाँ पे आ गया रैंडमाइज और यहाँ पे सिंपल के असर टेन से मल्टीप्लाई कर दिया गाइस यहाँ पे हमने। ओके, फिर लास्ट उसको भी देख लेते हैं गाइस, हमारा लास्ट कौन सा बचा है, वेदर वैल्यू बचा है, तो उसको भी Input कर देते हैं। यहाँ पे क्या आ गई मेरी वेदर एंट्री आ गई, यहाँ पे अब गाइस आ गई मेरी वेदर आईडी। गाइस हमें क्या करना है, वेदर आईडी को अपने रैंडमाइज करना है, राइट, इसकी वैल्यूज भी देनी है हमें। तो अगर आपको याद होगा इस मैंने यहाँ पे ऊपर ऑलरेडी एक एरे क्रिएट कर चुका हूँ, किसके लिए, वेदर आईडी के लिए, राइट। तो ऐसा कर लेते हैं, इसी वाले उसको यूज कर लेते हैं सिंपल जो हमने क्रिएट करी है। तो यहाँ पे क्या आ गई हमारी वेदर आईडी आ गई। अब गाइस इस चीज का ध्यान रखना आप कि ये वेदर आईडी आ तो गई है, बट ये मुझे चाहिए इवन ये वाली आईडी यहाँ पे जो फिक्स करी है ये भी क्या है, रैंडमाइज आए। अब गाइस ये तो कौन सी आएंगी, सिंपल जो हमने वैल्यू फिक्स करी है ये वो शो हो जाएंगी, मुझे ऐसा नहीं चाहिए। तो आप सिंपल क्या कर सकते हो, इसमें भी कास्टिंग कर सकते हो एंड इसको वैल्यूज को क्या कर सकते हो, रैंडमाइज कर सकते हो। तो यहाँ पे गाइस सिंपल क्या यूज कर सकता हूँ मैं, मैथ फंक्शन यूज कर सकता हूँ, मैथ डॉट रैंडम मेथड आ गया हमारे पास और इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं किससे, टेन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं एंड पूरे उसको अपने क्या कर लेते हैं गाइस, इसकी डिवाइड कर लेते हैं किससे, फाइव से। तो यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारे पास एक रैंडम मेथड जनरेट हो गया, क्या क्रिएट करने के लिए, वेदर आईडी क्रिएट करने के लिए। तो ये वाली जो हमने आईडी क्रिएट करी थी एरे की, ओके, इसे क्या कर दिया गाइस, हमने रैंडमाइज्ड वैल्यू दे दी है। तो यहाँ तक तो, तो हो गया गाइस हमारी जो वैल्यूज थी। अब सिंपल क्या कर देंगे हम, रिटर्न कर देंगे क्या, हमारी जो टेस्ट वेदर वैल्यूज थी। तो गाइस यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया है, मेरी कंटेंट वैल्यूज क्रिएट हो गई जो मैंने क्या करनी थी, Input करनी थी। ओके, यहाँ पे गाइस हम क्या ले रहे हैं, जो रिटर्न टाइप क्या ले रहे हैं, टेस्ट वेदर वैल्यूज जो हमने Input करी है किसमें, कंटेंट वैल्यूज के एक ऑब्जेक्ट में, जो ऑब्जेक्ट क्या था, टेस्ट वेदर वैल्यूज। यहाँ तक होपफुली आप लोगों को कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, यहाँ तक आपको समझ में आ चुका होगा। अब गाइज मुझे चाहिए कि जो मेरा फेक डेटा क्रिएट हुआ है, राइट, ये सिंपल एक दिन के लिए हुआ है, ये सिंपल एक दिन के लिए अभी फिलहाल आएगा, राइट। अब मुझे चाहिए कि जो मेरा डेटा इंसर्ट हो, राइट, वो एटलीस्ट सात दिन का या उससे ज़्यादा के दिन का हो, ओके, क्योंकि वरना कोई फ़ायदा नहीं होगा, खाली एक डेटा हमें शो नहीं करवाना है। तो यहाँ पे क्या क्रिएट कर लेते हैं, एक मेथड क्रिएट कर लेते हैं गाइस, हेल्पर मेथड, जो क्या करेगा हमारा फेक डेटा इंसर्ट करने में हेल्प करेगा। तो यहाँ पे यूज कर लेते हैं गाइस पब्लिक, एंड इस चीज़ को ध्यान रखना गाइस, इसे पब्लिक बनाना क्यों, क्योंकि ये क्या है, एक हेल्पर मेथड है जो हमें हेल्प कर रहा है कंटेंट वैल्यूज जो हमारी फेक वाली हैं, फेक वाली वैल्यूज को हमें इंसर्ट करवाने में हेल्प करेगा। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा पब्लिक स्टैटिक वॉइड एंड इसे सिंपल क्या ले लेंगे, इंसर्ट, क्योंकि गाइस ये वाला जो हमारी कंटेंट वैल्यूज थी खाली हमने लॉजिक लिखा है। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा इंसर्ट फेक डेटा और इसमें देना क्या है गाइस, हमें कॉन्टेक्स्ट पास करना है। तो यहाँ पे क्या आ गया, सिंपल मेरा कॉन्टेक्स्ट आ चुका है एंड इसका पैरामीटर आ गया, सॉरी पैरामीटर नहीं ऑब्जेक्ट आ गया। अब गाइस सबसे पहले किस बेसिस पे देनी है आपको, डेट के बेसिस पे देनी है, राइट। तो यहाँ पे हम क्या दे देंगे, एक लॉन्ग डेट ले लेंगे। तो किस दिन से शुरू करेंगे, जो हमारा जो हमारा स्टार्टिंग मतलब जो दिन आज है, राइट, तो उस दिन से शुरू करनी है हमें। तो हमारे पास गाइस इसके लिए ऑलरेडी मेथड था कि हमें डेट कैसे फैच करनी है, राइट। तो हमारे पास क्या था इसमें, सनशाइन डेट यूटिल्स था सिंपल, और उसमें हमारे पास कौन सा मेथड था गाइस, नॉर्मलाइज डेट। अगर आपको याद हो तो ये मैंने आपको बताया था लिख के कि कैसे वर्क करेगा ये। और इसमें गाइस हमारे पास ऑलरेडी क्या था, सिस्टम, सिस्टम में क्या यूज कर रहे थे हम, करंट टाइम मिली सेकेंड, राइट। तो ये गाइस हमारा क्या हो गया, कन्वर्ट हो गई, जो हमारी डेट थी वो कन्वर्ट हो गई किसमें, टुडे में जाके सेव हो चुकी है इस पॉइंट पे आके। यहाँ पे क्या पास कर दी गाइस, अब मुझे क्या चाहिए, क्योंकि मुझे चाहिए किसकी, कंटेंट वैल्यूज की लिस्ट चाहिए। तो गाइस यहाँ पे क्या ले लूंगा मैं, एक लिस्ट ले लूंगा जिसमें क्या पास करवा दूंगा मैं, एंड क्योंकि ये क्या है जेनरिक क्लास है, मतलब यहाँ पे अगर आपने देखा होगा गाइस सिलेक्ट करते वक्त हमारे पास क्या था, कर्ल इन वाले एंगल ब्रैकेट्स के अंदर हमारे क्या थी, ई वैल्यू लिखी हुई थी, राइट। क्योंकि क्यों, क्योंकि ये एक जेनरिक क्लास है। तो जेनरिक क्लास में हमें क्या देनी पड़ती है, इसकी वैल्यू देनी पड़ती है। तो यहाँ पे क्या दे देंगे हम, कंटेंट वैल्यूज दे देंगे। एंड यहाँ पे कंटेंट वैल्यूज दिया क्यों है गाइस, क्योंकि इस टाइप का, ओके, लिस्ट में इस टाइप का, यहाँ पे मैं वैल्यू नेम दे दूंगा इसका फेक वैल्यूज न्यू, एंड फिर क्या सेटअप कर देंगे गाइस, अपनी एरे लिस्ट सेट कर लेंगे, एरे लिस्ट। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस आ गई मेरे पास एरे एरे लिस्ट, एंड इसमें भी क्या दे देंगे, कंटेंट वैल्यूज। तो यहाँ पे क्या हो गई, हमारी लिस्ट क्रिएट हो गई किसकी, कंटेंट वैल्यूज की, जो क्या देगा, फेक वैल्यूज इंसर्ट करवाएगा, राइट। अब क्योंकि गाइस मुझे इंसर्ट करवाना है क्या, फेक वैल्यूज। अब गाइस कोई भी चीज अगर आपको एक रिपीटेटिव उसमें इंसर्ट करवानी है तो हमेशा हम क्या यूज करते हैं, लूपिंग यूज करते हैं। तो हम लूपिंग स्टार्ट कर लेते हैं ताकि सात दिन की, सात दिन का जो हमारा डेट का डेटा है वो इंसर्ट हो जाए, ओके, फ्रॉम, और स्टार्ट कहाँ से होगा हमारा, टुडे से। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या दे सकता हूँ, इंटीजर आई की वैल्यू दे सकता हूँ यहाँ पे मैं zero, I is less than seven, I plus plus, okay. ये हो गया हमारा सेटअप लूप। और सिंपल गाइस अब मैं क्या कर सकता हूँ, जो मेरी फेक वैल्यूज था, राइट, जो ऑब्जेक्ट बनाया था मैंने इसका, उसमें क्या कर सकता हूँ, सिंपल ऐड कर सकता हूँ। और मुझे क्या ऐड करना है गाइस, कंटेंट वैल्यूज ऐड करना है। तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखना गाइस, जब आप इसमें ऐसे ऐड करो तो एक तो इंडेक्स एंड कांस्टेंट वैल्यूज के एलिमेंट करने हैं, राइट, लेकिन मुझे क्या करना है, सिंपल कंटेंट वैल्यू की वो करना है, वैल्यू करनी है। एंड ऐसा क्यों, क्योंकि हमने ऑलरेडी क्या क्रिएट कर दिया है, इसका ऑलरेडी मेथड यहाँ पे क्रिएट कर चुके हैं, जो मैंने आपको क्या बताया था हेल्पर मेथड था। एंड हमारा यहाँ पे एक ही पैरामीटर पास हो रहा है जो क्या है, एक डेट टाइप है, लॉन्ग डेट। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या यूज कर सकता हूँ, जो हमारे फे, आ, फेक डेटा यूटिल्स है, राइट, इसमें तो हमारा मेथड है कौन सा, insert fake data, and insert fake data के साथ अब गाइस ये तो हमारा कौन सा मेथड है जो हम लिख रहे हैं, जो हमारा इंसर्ट करेगा।
और हमारा क्रिएट कौन कर रहा है, create test weather content values. तो ये कौन सा हमें यूज करना है, test create test weather content values. तो हम सिंपल इस वाले मेथड को यूज कर लेंगे। अब मुझे क्या चाहिए, इसमें डेट चाहिए, तो गाइस सबसे पहले तो मैं टुडे डेट ले लूंगा, राइट। और फिर जो हमें मिली सेकेंड्स में जो टाइम मिला था उसे भी कन्वर्ट करना है हमें गाइस। तो यहाँ पे इसे क्या कर लेते हैं, कन्वर्ट भी कर लेते हैं, किसकी हेल्प से, टाइम यूनिट्स की हेल्प से। तो ये क्या आ गया, मेरा टाइम यूनिट आ गया है। एंड इस चीज़ का गाइस ध्यान रखना, आपको क्या यूज़ करना है, यहाँ पे हमारे पास टाइम यूनिट है, आईसीयू यूटिल वाले हैं एंड कॉन्करेंट वाले हैं, तो मुझे कॉन्करेंट वाला यूज़ करना है। एंड गाइस इसमें हम क्या पास कर देंगे, डेज पास कर देंगे। एंड इसे ऐसा करते हैं, इतने पार्ट को यहाँ से नेक्स्ट लाइन में लिख लेते हैं ताकि आप लोगों को बेटर समझ में आए। एंड इसे किस में कन्वर्ट करना है गाइस, हमें मिली सेकेंड को कन्वर्ट करना था। तो ये आ गया हमारा मिलिस, और इसमें क्या दे दिया मैंने, इंडेक्स वैल्यू दे दी आई, और ये हो गया गाइस चेंज। तो गाइस इसके हिसाब से हमारा क्या हो गया, पहले फर्स्ट डेट आएगी हमारी, तो आई क्या है जीरो, तो पहली डेट आ गई। फिर दूसरी डेट आएगी, दूसरी डेट में हमारा क्योंकि इंडेक्स वैल्यू क्या आ गई वन आ चुकी है, तो ये क्या हो गई सेकंड डेट हो गई, थर्ड डेट हो गई, फोर्थ डेट हो गई, ऐसी हमारी छह डेट, मतलब जीरो से लेके सिक्स तक टोटल कितनी हो गई हमारी सेवन हो गई। बट जीरो से लेके सिक्स तक हमारा जो लूप चलेगा वो हमें क्या देगा, यहाँ पे सेवन वैल्यूज प्रोवाइड करेगा, जिसके हिसाब से हमारी क्या डेट्स आ गई हैं, लूप चल गया है सात दिनों के लिए। अब गाइज ये तो हो गई, हमने यहाँ पे क्या क्या सेट कर दिया, जो हमारी डेट थी वो सेट कर दी, कंटेंट वैल्यूज सेट कर दी, जो हमारी एरे लिस्ट थी, लिस्ट जो थी वो सेट कर दिया। हमने लूपिंग लगा दी कि मुझे क्या चाहिए था, मिनिमम सेवन डेज का डेटा चाहिए था, उसके लिए मैंने यहाँ पे लगा दिया। अब क्या करना है गाइस, हमें इंसर्ट करना है। एंड मैंने आपको क्या बताया था कि इंसर्ट किसकी हेल्प से करेंगे गाइस, हम कंटेंट रिजॉल्वर के थ्रू से करेंगे, राइट। ये चीज भी गाइस हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे वर्क करता है, कैसे डेटा इंसर्ट करता है, कंटेंट रिजॉल्वर कैसे वर्क करता है एंड वो कैसे कनेक्ट करता है हमारे कंटेंट प्रोवाइडर से, कंटेंट वैल्यूज से, एंड कैसे दोनों query method, similar query method, insert method use करते हैं क्या करने के लिए, इंसर्ट करने के लिए डेटा। तो यहाँ पे सिंपल अब क्या यूज कर लेंगे, हम कॉन्टेक्स्ट यूज कर लेंगे जो हमने ऑलरेडी क्या यूज करा है, और इस पे क्या लगा लेंगे अपना, इस वाले कॉन्टेक्स्ट पे हम लगा लेंगे जो हमारा कंटेंट रिजॉल्वर था। फिर गाइज मुझे क्या करना है, यहाँ पे इंसर्ट करना है, क्या बल्क इंसर्ट करना है। ऑलरेडी मैं यहाँ पे मेथड लिख चुका हूँ। इस चीज पे गाइज बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, अगर आप बल्क, बल्क इंसर्ट पे जाके कंट्रोल बी करोगे, राइट, तो अगर आप यहाँ पे देखो तो कंटेंट रिजॉल्वर का ऑलरेडी हमारे पास क्या है, एक मेथड लिखा हुआ है। अब ये कौन सा वाला मेथड है गाइज, ये हमारा डिफॉल्ट मेथड है, किसका, कंटेंट रिजॉल्वर का। ये हमें लिखने की जरूरत नहीं है, ये प्री डिफाइंड है, ओके। तो यहाँ पे हमने क्या कर रहे हैं, एक्सेस कर रहे हैं किसकी, जो हमारी लाइब्रेरीज हैं, किसकी, कंटेंट रिजॉल्वर की, ऑलरेडी जो हमारे वेल रिटन। इसीलिए मैंने आपको बताया था गाइज, यहाँ पे हमने जो हमने बल्क इंसर्ट यूज करा था, राइट, मैंने इसीलिए आपको बताया था कि गाइज हमें क्या करना है, इसे ओवरराइट करके यूज करना है जब हमने इंसर्ट मेथड इंप्लीमेंट करा था। अब गाइज अगर आपको यहाँ पे याद हो, एंड मैं ये सिंपल क्यों बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो गाइज, यहाँ पे वेदर प्रोवाइडर में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे हमने गाइज अपने जो इंसर्शन के सारे मेथड्स लिखे थे, राइट। तो अगर आपको यहाँ तो यहाँ पे क्वेरी लिखा था हमने, कर्सर टाइप का क्वेरी था। एंड अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे मैंने क्या रखा है, बल्क इंसर्ट, राइट। तो मैंने आपको उस वक्त यहाँ पे क्लियरली नहीं बताया था कि गाइज क्वेरी इंसर्ट वाले मेथड में मैंने आपको क्या बताया था गाइज, एक तो होता है इंसर्ट, एक होता है बल्क इंसर्ट, राइट। ये मैंने डिटेल में नहीं बताया था, तो गाइज इसलिए नहीं बताया था क्योंकि अब थोड़ा सा आप लोगों को क्लियर हुआ होगा कि बल्क इंसर्ट जो हमारा क्या होता है, जो हमारा गाइज यूआरआई मैचर होगा, राइट, जो हम यूज करेंगे इसको कंटेंट रिजॉल्वर को बेसिकली यूज कर, कंटेंट रिजॉल्वर यूज करेंगे एंड कंटेंट प्रोवाइडर, इन सबको जब आप यूज करोगे तो यहाँ पे हमारे पास अलग-अलग मेथड होते हैं। इसीलिए जो बल्क इंसर्ट मेथड है गाइस हमारा, जैसा आपने यहाँ पे देखा, राइट, ये कौन से वाले उसका पार्ट है। यहाँ पे अगर आप देखो इसे दोबारा से कंट्रोल बी करूं मैं तो ये किसकी क्लास खोलोगे, कंटेंट रिजॉल्वर की की क्लास लाइब्रेरी का है ये, ओके। तो यहाँ पे होपफुली अब आपको कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा कि यहाँ पे हमने ओवरराइट क्यों करा था बल्क इंसर्ट को, क्योंकि कई लोग इन चीज़ों में कंफ्यूज रहते हैं कि कौन से पार्ट को, कौन से वाले मेथड को हमें क्या करना है, ओवरराइट करना है। तो गाइस हमेशा जो हमारे ऑलरेडी किसी एक लाइब्रेरी में कोई मेथड लिखा हुआ होता है हम उसको ओवरराइट करते हैं, ओके। तो इस चीज़ में कभी कंफ्यूज मत होना कि किस मेथड को हमें ओवरराइट करना है, किस मेथड को नहीं करना।